Hello everyone, welcome to my classes CTET and KVS classes. Myself Mausami. ये हमारी सेकंड क्लास है। कल हमारी पहली क्लास हुई थी जिसमें हमने डिस्कस किया था CTET के बारे में कि कम समय में हम ऐसे कौन से टॉपिक पढ़ें, कैसे पढ़ें ताकि CTET हमारा आसानी से क्लियर हो सके। आज हम KVS के बारे में कुछ डिस्कस करेंगे। आप सब जानते हैं KVS की फॉर्म आ चुकी है, आज से उसकी भरने की डेट है 5 दिसंबर से और 26 दिसंबर लास्ट डेट है इसे भरने की। तो जो भी KVS के लिए तैयार है वो लोग भरें। और सबसे पहले हम जान जाते हैं अब एग्ज़ाम हमारी KVS की कैसे होगी, नेगेटिव मार्किंग होगी क्या नहीं होगी, जो CTET के एग्ज़ाम अभी देने वाले हैं, अपीयरिंग में हैं, वो भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन क्या क्या होगा। ठीक है, तो एक एक करके हम जानते हैं। KVS जो है हमारा कंप्यूटर बेस्ड हो गया है, अब ऑनलाइन एग्ज़ाम होगी हमारी, तो आप सब तैयार रहे। ऑनलाइन एग्ज़ाम है, माइंड मेकअप कर ले कि ऑनलाइन देना है। ठीक है, और क्वेश्चन जो होता है अब हमारा 180 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, 180 मार्क्स के होंगे। पहले था 150, 150 के क्वेश्चन पूछे जाते थे, 150 नंबर होते थे। अब इसमें कुछ बदलाव किया गया है, अब इसमें 180 नंबर के क्वेश्चन होते हैं, 180 नंबर होंगे। नेगेटिव मार्किंग, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है क्योंकि ये खुद ही इतना टफ एग्ज़ाम लेता है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग का ज़रूरत है नहीं। ठीक है, एग्ज़ाम टाइम ड्यूरेशन 3 घंटे का हो गया है एग्ज़ाम टाइम ड्यूरेशन। अब जानते हैं हम Subject Combination एज, एज का जान, जान जाते हैं हम। पीआरटी के लिए 30 वर्ष, टीजीटी के लिए 35 वर्ष, पीजीटी के लिए 40 वर्ष। अब इसमें हमें क्या-क्या छूट मिलेगी एससी एसटी वाले के लिए, ओबीसी वालों के लिए और महिलाओं के लिए। तो जान जाते हैं एससी एसटी वाले जो हो उसे 5 साल की छूट मिलेगी, ओबीसी वालों के लिए 3 साल की और जो महिलाएं हैं उन्हें 10 साल की। मतलब पीआरटी के कोई अगर फॉर्म भर रहे हैं तो वो 40 वर्ष तक अब महिलाएं भर सकती है, 40 वर्ष की उम्र तक। टीजीटी वाले जो है उनका भी अगर 35 की भर रही है तो 45 तक भर सकती हैं। तो सबको एससी एसटी वाले को 5 साल की छूट है, ओबीसी वाले को 3 साल की और वोमेन को, महिलाओं को 10 साल की छूट है। अब हमारा क्वेश्चन ये उठता है कि Subject Combination क्या है टीजीटी में। सबसे पहले तो ये दिमाग में आता है CTET अपीयरिंग वालों के लिए कि CTET अपीयरिंग भर सकते हैं फॉर्म या नहीं। तो CTET अपीयरिंग वाले फॉर्म नहीं भर सकते हैं। जो इस साल 22-23 में CTET के एग्ज़ाम देने वाले हैं वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। जिन्होंने पहले CTET क्वालिफाई कर चुके हैं, दे चुके हैं, वो फिल कर सकते हैं। इस बार के अलाउ नहीं किया गया है।
अब हमारा प्रॉब्लम आ जाता है, चलो सब कुछ हो चुका है तो अब हम क्या करें। मेरा Subject Combination अगर हम टीजीटी में फॉर्म फिल करते हैं तो हमारा सब्जेक्ट, Subject Combination होगा क्या या नहीं होगा। तो Subject Combination किया गया है। उम्मीद था कि इस बार Subject Combination ना हो, अ, सबको बराबर मौका मिले, पर ऐसा हुआ नहीं है। Subject Combination हो चुका है। अब जान जाते हैं कैसे कैसे क्या है। तो इंग्लिश वालों के लिए है कि जिन्होंने ग्रेजुएशन में तीन साल इंग्लिश पढ़ा हो उन लोग इंग्लिश के फॉर्म फिल कर सकते हैं टीजीटी के लिए। जिन लोगों ने हिंदी में तीन साल ग्रेजुएशन में हिंदी पढ़ा हो वो हिंदी के भर सकते हैं। और S C S S T वाले के लिए जो सोशल साइंस के हैं उनका ग्रेजुएशन में history, geography, economics, pol science इतना होना चाहिए। अब इसमें है कि जो भी एस एस टी वाले जो है सोशल साइंस वाले, अगर वो फॉर्म ये फिल कर रहे हैं तो उन, उनका कंपलसरी है हिस्ट्री या ज्योग्राफी। वो पोल साइंस पढ़े हो, इकोनॉमिक्स पढ़े हो, कुछ भी पढ़े हो, लेकिन उनका हिस्ट्री और ज्योग्राफी में से एक सब्जेक्ट ज़रूरी है, होना ही है, तभी वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। और साइंस वालों के लिए है, साइंस वालों के लिए भी बोटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, ये तीनों में से कोई भी सब्जेक्ट अपने ग्रेजुएशन में पढ़े हो। और संस्कृत वालों के लिए वो तीन साल जो है संस्कृत ग्रेजुएशन में पढ़े हो वो फिल कर सकते हैं। मैथ्स वाले, अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो हो जाती है एसएसटी वालों के लिए, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट एसएसटी वाले होते हैं। प्रॉब्लम ये हो जाती है कि वो लोग हिस्ट्री और ज्योग्राफी दोनों में से कुछ भी नहीं होता है उनका, उनका हो जाता है पॉलिटिकल साइंस और, अ, इकोनॉमिक्स, ये सारे सब्जेक्ट होते हैं जिससे वो बहुत कोई ये फॉर्म टीजीटी के नहीं भर सकते। पर निराश मत होइए, हमारे पास फिर भी मौका है, हमारे पास पीआरटी है जिसे हर कोई भर सकते हैं, ठीक है। तो उतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो हमारे सामने है, जो हमें दिख रहा है उसे, उस पर हम काम करें। और CTET अपेयरिंग वाले, बहुत कोई CTET अपेयरिंग वाले थे जिन्होंने उम्मीद नहीं की थी हमें हटा दिया जाएगा, पर जो होना था वो तो हो गया है। अब CTET अपेयरिंग तो फिर भर नहीं सकते हैं, फिर भी आप इस डिप्रेशन में ना बैठें कि अब हमें फॉर्म भरने नहीं दिया जा रहा है, हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे। इस चक्कर में आपका CTET जो है एग्ज़ाम होने वाली है वो ख़राब हो जाएगी। तो हमारा माइंड जो होता है ना, हमेशा कोई बहाना ढूंढता है कि कौन सा ऐसा कारण बताए, क्योंकि कल को अगर CTET पे मार्क्स कम आ गए तो आपके पास एक बहाना मिल जाएगा, हाँ KVS का फॉर्म आया था तो CTET उस समय हम लोग को अलाउ हुआ ही नहीं, उस डिप्रेशन में थे। तो माइंड को अपने बहाना मत दीजिएगा, CTET अपेयरिंग वाले CTET पे फोकस करें, क्योंकि ये हमारा बस एक ही रास्ता नहीं है, KVS हमारे और भी फॉर्म है जो आने वाले हैं, आप उस पर ध्यान दें। तो हर फॉर्म फिल करने के लिए हमारी जो पहली सीढ़ी है वो CTET ही है, इसलिए ध्यान दें कि CTET हमें किसी भी हाल में निकालना है, क्योंकि अगर हमें आगे बढ़ना है तब हमें CTET पास करना होगा, तभी हमारा कुछ हो सकता है। कोई भी फॉर्म आता है, अगर CTET हम पास ना हो तो हम आगे नहीं बढ़ सकते, कोई फॉर्म नहीं भर सकते हैं, अपने टीचर होने के लिए हम कहीं अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो CTET वाले ये सारा डिप्रेशन छोड़ दे और आराम से आप लोग CTET पे ध्यान दें, एग्ज़ाम अच्छे से दें, ठीक है। तो अब हमारे पास प्रॉब्लम अब और पीजीटी का जहाँ तक बात है तो पीजीटी में आसानी से आप लोग भर सकते हैं, उसमें कुछ ऐसा मांगा नहीं गया है। उसमें आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, सॉरी आपका एमए होना चाहिए, एमएससी होना चाहिए और आप लोग अप्लाई कर सकते हैं आराम से, उसमें उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें हाँ CTET पीआरटी जो है इसमें आपका paper one, CTET paper one PRT के लिए CTET पेपर वन क्लियर होना ज़रूरी है। अगर आपका CTET पेपर वन क्लियर नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ऐसे ही टीजीटी के लिए आपका पेपर टू क्लियर होना ज़रूरी है, ठीक है। तो अब हमारे साथ तो प्रॉब्लम हो गई है कि टीजीटी में Subject Combination है, अब जिनका नहीं हुआ है, जिनका है सब्जेक्ट, वो लोग आराम से तैयारी करें, पीआरटी के लिए भी करें, टीजीटी के लिए भी करें। और जिनका कॉम्बिनेशन नहीं हो पा रहा है, सब्जेक्ट उनका नहीं था ग्रेजुएशन में, वो लोग पूरा अपना फोकस, पूरा ध्यान पीआरटी में लगाए कि पीआरटी हमें निकाल ही लेनी है, क्योंकि यही हमारे पास लास्ट मौका है। चार साल बाद ये फॉर्म आई है KVS की, फिर कब आएगी कुछ पता नहीं, लेकिन जो अभी आई है उसे हाथ से हम नहीं जाने दे सकते। तो आप सब ध्यान से KVS PRT के लिए तैयार हो जाइए, ठीक है। तो अब इसमें सिलेबस क्या-क्या है वो जान लेते हैं। ये जो हमारा होगा अस्सी मार्क्स का होगा, जान लेते हैं। पा-, पार्ट फर्स्ट जो होता है उसमें हमारा जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी पूछा जाएगा, जो दस दस नंबर के रहेंगे, दस क्वेश्चन रहेंगे दस दस नंबर के। पार्ट सेकंड जो है वो हमारा करंट अफेयर रहेगा, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर जो दस नंबर के रहेंगे, दस क्वेश्चन रहेंगे। रीजनिंग पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे फाइव मार्क्स के। कंप्यूटर फाइव क्वेश्चन फाइव मार्क्स के पूछे जाएंगे।
पार्ट थर्ड में हमारा इसमें कर दिया गया है। अब हमारा है पैडागोजी, इसमें जितना भी है उतनी स्पेस थी नहीं, इसलिए सारे पॉइंट्स नहीं लिख पाई हूँ। पार्ट थर्ड में आपका पैडागोजी पूछा जाएगा सिक्सटीन मार्क्स के, साठ नंबर के पूछे जाएंगे। और पार्ट फोर्थ में आपका स्पेसिफिक सिलेबस जो रहता है अस्सी नंबर के, हिंदी, इंग्लिश, ईवीएस, मैथ, इतने आपके पीआरटी में पूछे जाएंगे, इतने आपके पीआरटी में पूछे जाएंगे। अब अंतर क्या है, हमारे टीजीटी और पीजीटी में भी आपके पार्ट वन टू थ्री जो है वही सेम रहेंगे, बस पार्ट थ्री के जो मार्क्स है वो सिक्सटी के जगह फोर्टी, चालीस मार्क्स के पूछे जाएंगे हमारे टीजीटी पीजीटी में, और पीआरटी में हमारे साठ नंबर के पूछे जाएंगे। और पार्ट फोर्थ में हमारा सब्जेक्ट होगा टीजीटी और पीजीटी में, हमारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो हम उसमें सेलेक्ट करेंगे अपना सब्जेक्ट वो पूछे जाएंगे। वो कितने के होंगे, वो हंड्रेड के होंगे। टीजीटी और पीजीटी में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे सब्जेक्ट के वो हंड्रेड के होंगे। तो अस्सी नंबर जो है हमारा वो सब में पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सब में सेम होने वाले हैं, बस हमारा डिफरेंस होगा सब्जेक्ट का। यहाँ हमसे पार्ट फोर्थ में हमारा हिंदी, इंग्लिश, ईवीएस, मैथ रहेगा और टीजीटी और पीजीटी में हमारा सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, जो हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। पीआरटी में पार्ट थर्ड में हमारा साठ नंबर का क्वेश्चन पूछेगा। टीजीटी और पीजीटी में जो हमारा पार्ट थर्ड रहेगा पैडागोजी, उसमें से हम हमें फोर्टी क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे चालीस नंबर के, और हंड्रेड क्वेश्चन जो रहेंगे वो हमारे सब्जेक्ट के रहेंगे टीजीटी पीजीटी में, जिन जिस जिस सब्जेक्ट को हमने सेलेक्ट किया है, ठीक है, आप लोग समझ गए। अब वेटेज का जान लेते हैं इस बार एग्ज़ाम में और इंटरव्यू में। आप सब जानते हैं कि KVS के एग्ज़ाम के बाद इंटरव्यू होता है, तो सेवेंटी और थर्टी, सत्तर और तीस का वेटेज है। सेवेंटी जो है वो हमारे एग्ज़ाम का वेटेज होगा और थर्टी जो है वो हमारे इंटरव्यू का होगा। तो आप सब तैयार रहें एग्ज़ाम के लिए, अच्छे से एग्ज़ाम देना है, आ, सारी टेंशन को दूर करके आप लोग तैयार रहें। तो कल से हम लोग करेंगे CTET से, क्योंकि CTET का एग्ज़ाम है, हमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पढ़ने हैं ताकि हम कम समय में एग्ज़ाम आसानी से निकाल पाएँ। तो कल मिलते हैं, थैंक यू.